बच्चों, आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है हमारे नए ऑनलाइन वीडियो क्लासेस में। बच्चों, आज के क्लासेस में हम लोग पढ़ेंगे articles. सबसे पहले हम लोग आते हैं articles का डेफिनेशन देखते हैं, परिभाषा कि articles कहते किसे है। बच्चों, articles are words that define a noun as specific और अनस्पेसिफिक। मतलब समझ में आया बच्चों? नहीं? चलिए कोई बात नहीं, हिंदी में बता देता हूँ। Articles, अच्छा पहले ये बताइए कि articles को हिंदी में क्या कहते हैं? चकरा गए क्या? चलिए कोई बात नहीं। Articles को हिंदी में कहते हैं हम लोग उपपद, उपपद, ओके। तो articles यानी उपपद वे शब्द होते हैं जो किसी संज्ञा शब्द की व्याख्या करते हैं। वे संज्ञा के पहले यह बताने के लिए प्रयोग होता है कि संज्ञा विशेष है या नहीं है, यानी कोई संज्ञा स्पेसिफिक है या अनस्पेसिफिक। ये बच्चों परिभाषा है। बच्चों आप लोगों को क्लियर हो गया होगा कि article का परिभाषा क्या कह रहा है। इसमें कह रहा है कि articles वैसे शब्द होते हैं जो डिफाइन करते हैं, यानी कि व्याख्या करते हैं नाउन का। नाउन आप जानते क्या होता है? कोई भी व्यक्ति, वस्तु, स्थान आदि के नाम को संज्ञा कहते हैं। तो नाउन के पहले ये लगता है article और उसको डिफाइन करता है, व्याख्या करता है कि वो खास है कि नहीं है। तो बच्चों आगे बढ़ते हैं, देखते हैं english grammar में ये जो article है ना बच्चों, इसे दो भागों में बांटा गया है। पहला इनडिफिनिट articles और दूसरा डिफिनिट articles. इनडिफिनिट articles में पता है क्या आता है? बिल्कुल सही, ए और एन आता है। और डिफिनिट article में क्या आता है? दा। तो ये जो तीन शब्द हैं, देखिए ऊपर परिभाषा में आपको बताया था ना, articles आर वर्ड्स, ये यही वो तीन शब्द हैं जो articles हैं और ये दो भागों में बांटे गए हैं। तो इनडिफिनिट articles किसे कहेंगे? सुनिए, किसी खास व्यक्ति या वस्तु का जो बोध नहीं कराए, ध्यान दे, बोध, बोध यहाँ नहीं कराने से है, उसे हम लोग इनडिफिनिट articles कहते हैं। जैसे उदाहरण मान लीजिए, आई हैव अ पेन, मैं कह रहा हूं कि मेरे पास एक कलम है। तो इस पेन, ये एक संज्ञा है, पेन नाउन हो गया, इस नाउन के पहले ए आया है, तो ये जो पेन है ये कोई खास नहीं है। मैं कह रहा हूँ मेरे पास एक पेन है, अब वो पेन सेलो का है कि ग्रिपर का है कि रेनॉल्ड्स का, मैं तो बता नहीं रहा हूँ कि किसका है, बस पेन है। कौन सा पेन है आपको नहीं पता, उस पेन की खासियत क्या है। मेरे पास एक पेन है, टिप टॉप पेन भी हो सकता है, जेल भी हो सकता है, तो ये खास कलम को नहीं दर्शा रहा है। तो ऐसे नाउन के पहले हम लोग क्या लगा देते हैं? ए। डेफिनेट articles देखिए क्या है, किसी खास व्यक्ति या वस्तु का बोध कराता है।
यहाँ भी उदाहरण हम लोग पेन का ही लेकर समझते हैं। The pen is new. अब देखिए ये पेन यहाँ है, ये खास पेन हो गया। कैसे? मैं कह रहा हूँ कि कलम नया है, मेरे पास जो कलम है वो क्या है? नया है। तो ऐसा तो नहीं कि मेरे पास जितने कलम है सब नए हैं, या फिर दुनिया में जितने भी कलमें होती है सब नई ही होती हैं। नहीं, मैं कह रहा हूँ कि मेरे पास जो कलम है वो एक खास कलम जो मेरे ही पास है वो नया है। तो यहाँ यह एक खास कलम की बात हो रही है, सभी कलम की बात नहीं कर रहा हूँ मैं, खास एक मेरे पास जो पेन है उसकी बात कर रहा हूँ, इसलिए यहाँ द लग गया और यह डेफिनेट articles का यहाँ यूज होता है। अब हम लोग बच्चों देखते हैं बारी बारी से सबको कि ए, एन और द का कहाँ कहाँ यूज करते हैं। सबसे पहले हम लोग आते हैं use of a देखते हैं, use of a. बच्चों अंग्रेजी अल्फ़ाबेट में, अच्छा ये बताइए अंग्रेजी अल्फ़ाबेट कितने होते हैं? बोलिए। गलत, बिल्कुल गलत। बहुत लोग ये सोचते हैं कि अंग्रेजी अल्फ़ाबेट 26 होते हैं। बच्चों अल्फ़ाबेट मतलब होता है वर्णमाला, पूरी वर्णमाला, यानी ए से लेकर जेड तक जो 26 जो आप सोचते हैं अल्फ़ाबेट, वो अल्फ़ाबेट नहीं, वो लेटर्स है, लेटर्स। तो इसके पूरे समूह को अल्फ़ाबेट कहते हैं और अल्फ़ाबेट एक ही है। हाँ, वर्णमाला कहते हैं, वर्णमाला एक ही है, अल्फ़ाबेट एक ही है, लेकिन उसके जो लेटर्स हैं ए से जेड तक वो है 26। तो बच्चों अंग्रेजी अल्फ़ाबेट में कुल 26 लेटर होते हैं। अब इन लेटर्स को दो भागों में बांटा जाता है, पहला वॉवेल्स, दूसरा कॉन्सोनेंट। वॉवेल्स पांच है इंग्लिश में, पता है आपको? बोलिए क्या है? हाँ, ए ई आई ओ यू. और इसको छोड़ के बाकी जो बच जाते हैं जैसे B C D F G आदि, ऐसे जेड तक जाइएगा, जो जो बच गया वो सब कॉन्सोनेंट कहलाते हैं। बच्चों सिर्फ इंग्लिश व्याकरण ही नहीं, जितने भी भाषाएं बोली जाती है सबका अपना अपना व्याकरण होता है। हिंदी में भी अक्षर जो हैं वो स्वर और व्यंजन दो भागों में बटे हुए हैं। हिंदी में स्वर क्या है? अ, आ, ई, ई, उ, ऊ, ए, ए, इसी तरह का जो भी इसमें आता है। अब आप सोचते होंगे सर अभी तो आप articles पढ़ा रहे, अब ये हिंदी में आ, आ, ए, ए क्यों आ गए, सोचते होंगे ना। तो उसका वजह ये है क्योंकि article सीखने के दौरान आपको वॉवेल्स पता होगा, ए एन कहाँ लगेगा, इसमें वॉवेल्स और कॉन्सोनेंट का सबसे बड़ा योगदान है। कैसे देखिए, ए कहाँ लगता है? नंबर वन, जो शब्द कॉन्सोनेंट से शुरू होता है यानी व्यंजन से शुरू होता है उसके पहले ए लगता है, जैसे a cat, a dog, a gun. देखिए a cat, cat C, C से स्टार्ट है कैट, कैट मतलब बिल्ली, कैट सी से स्टार्ट है, डॉग डी से स्टार्ट है, गन जी से स्टार्ट है। ये सभी जो लेटर्स है ये कॉन्सोनेंट के हैं, इसलिए इसके पहले ए आया।
नंबर दो, ए और कहाँ लगता है? ऐसे शब्द जो भले ही वॉवेल से शुरू हुआ हो, वॉवेल्स यानी कि ए ई आई ओ से शुरू हुआ हो, लेकिन अगर उसका उच्चारण कॉन्सोनेंट की तरह यानी व्यंजन की तरह हो रहा हो तो उस शब्द के पहले भी हम लोग ए लगा लेते हैं। जैसे उदाहरण के तौर पर देखिए, अ यूरोपियन, यहाँ यूरोपियन का पहला लेटर क्या है? ई। ई तो वॉवेल्स है, लेकिन इसका उच्चारण सुनिए कैसे कर रहे हैं, अ यूरोपियन, य, य से उच्चारण हो रहा है, य। और आप हिंदी में तो मैंने आपको बता दिया कि हिंदी में क ख ग ये सब जो है ये व्यंजन वर्ण है और यह भी उसी व्यंजन के संदर्भ में आता है, इसलिए इसके उच्चारण में जब हम लोग यह कह रहे हैं तो यहाँ भले ही ये वॉवेल्स है लेकिन उच्चारण कॉन्सोनेंट से हो रहा है, इसलिए इसके आगे ए लगेगा। जैसे और उदाहरण देखिए, अ यूनिवर्सिटी, यू लिखा हुआ है, यू तो है वॉवेल्स, लेकिन उच्चारण हम लोग कैसे कर रहे हैं? यस, अ यूनिवर्सिटी, इसलिए इसके भी पहले ए लगेगा। एक और उदाहरण देखिए, अ वन रुपी नोट, यहाँ देखिए ओ लिखा हुआ ओ, लेकिन उच्चारण हम लोग क्या ओ से कर रहे हैं? नहीं, उच्चारण कर रहे हैं व से, वन, व व व व्यंजन है, इसलिए इसके पहले भी हम लोग ए लगाते हैं। बच्चों उम्मीद है यहाँ तक आपको बहुत बेहतर ढंग से समझ में आ गया होगा। ए कहाँ लगाते हैं, इसका यही दो नियम है। इन दो नियमों को आप अच्छे से दिमाग में बैठा लीजिए, बहुत ही आसानी से आप ए लगाने सीख जाइएगा। अब हम लोग आगे सीखते हैं ए के बाद यूज ऑफ एन। देखते हैं कैसे इसको करते हैं हम लोग। नंबर एक, जो शब्द वॉवेल से शुरू होते हैं उसके पहले एन लगता है। आपको मैंने वॉवेल्स पहले बताया था इंग्लिश में कितने हैं, पांच, बिल्कुल सही, ए ई आई ओ यू. तो देखिए मैं कुछ यहाँ शब्द लिखता हूं, जैसे आर्म, एग, अम्ब्रेला, इन सब के पहले हम लोग क्या लगाएंगे, an. An arm, an egg, an umbrella. अब यहाँ देखिए अम्ब्रेला का उच्चारण में लिखा भले यूं से हूं, अब यहाँ उच्चारण य नहीं हो रहा, अ हो रहा, अ। और हिंदी में अ क्या आता है, स्वर्ण वर्ण आता है। देखिए सुनिए, और इसके पहले ऊपर में जब हम लोगों ने यहाँ किया था अ यूनिवर्सिटी, यू वहां भी था, लेकिन उसमें यू यूनिवर्सिटी यू है, उसका उच्चारण यू से हो रहा था, और यहाँ भी यू है, लेकिन उच्चारण किससे कर रहे हैं, अ से, एन अम्ब्रेला। तो इस तरह से अगर उच्चारण अ आ जाए, स्वर वर्ण आ जाए, तो हम लोग एन लगा लेते हैं। दूसरा नंबर, एन किसमें लगेगा, ऐसे शब्द जो भले ही कॉन्सोनेंट हो, यानी भले ही बी सी डी से शुरू हो, पर अगर उनका उच्चारण हम लोग वॉवेल्स यानी स्वर की तरह हो, तो उस शब्द के पहले भी एन लगता है। जैसे An ऑनेस्ट मैन. अब देखिए यहाँ एच एच है ऑनेस्ट में एच से स्टार्ट है, लेकिन उच्चारण कैसे करें? उच्चारण सुनिएगा ऑनेस्ट ऑनेस्ट अ आ रहा है तो अ स्वर वर्ण है हिंदी में तो इसलिए स्वर वर्ण जब उच्चारण में आ जाए तो उसके आगे हम लोग एन लगाते हैं। और उदाहरण समझिए एन आवर अब देखिए यहाँ भी एच आ रहा है आवर का पहला अक्षर क्या है? एच है। लेकिन उच्चारण हम लोग कैसे कर रहे हैं? आवर एन आवर इसको आवर हावर मत बोलिएगा, ठीक है? एच यहाँ साइलेंट है आवर एन आवर इसलिए आवर अ से आ रहा है, इसलिए हम लोग इसके आगे एन लगा देंगे। एक और नियम है बच्चों एन कहाँ लगता है? तीन नंबर में हम लोग समझते हैं। कोई भी संक्षिप्त शब्द हो, यानी कि एब्रीविएशन एब्रीविएशन कोई भी शब्द हो, और अगर उसका पहला अक्षर F H L M N R S X अब यही अक्षर क्यों चुना गया? ध्यान दीजिएगा, इस सब में स्वर वर्ण आ रहा है। ये भले कॉन्सोनेंट के अक्षर हैं, लेकिन इसका उच्चारण सुनिए। एफ़ ए ए आया एच ए आया एल सब में ए ए ए आ रहा है एम एन तो ये सब वॉवेल्स के आ रहे हैं। तो अगर कोई एब्रीवेशन जिसमें ये सारे अक्षर हो तो उन शब्द के पहले भी हम लोग एन लगा लेते हैं, जैसे एन एम पी एब्रीवेशन मतलब इसी को कहते हैं शॉर्टकट जो लिखते हैं ना, जैसे आपके स्कूल का नाम है एस डी आदर्श विद्यालय तो शॉर्टकट में कैसे आपके चैनल का नाम मैं कर दिया हूँ S D.A.V तो वैसे ही एमपी यानी मेंबर ऑफ़ पार्लियामेंट ठीक है? तो मेंबर ऑफ़ पार्लियामेंट जब हम लोग शॉर्टकट में लिखते हैं तो इसको बोलते हैं एब्रीविएशन यानी कि संक्षिप्त में लिखा गया। तो अब इसका एम लिखा है, लेकिन उच्चारण कैसे करें देखिए एम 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 से हुआ तो इसके आगे हम लोग एन लगा लेंगे। वैसे और एक उदाहरण देखिए N N C C national cadet corps जानते हैं आप लोग तो एन एन आया, इसके पहले भी एन हो गया, और जैसे N S D O N R S S R आ आ रहा है। तो ये बच्चों, इसका ये मतलब नहीं कि आप किसी भी में लिख दीजिएगा, जैसे रैट आया तो रैट है तो उसके पहले नहीं आपको एन लिख देना है। केवल संक्षिप्त शब्द जिसका उच्चारण स्वर से हो रहा हो तो उसके आगे हम लोग भी एन लगा देते हैं। बच्चों, इन तीनों नियमों को अगर आप अच्छे से समझ जाएँगे तो आप एन का इस्तेमाल, एन का यूज़ करना बहुत अच्छे से सीख जाएँगे, क्योंकि यही तीन है मुख्य मुख्य चीज़ जिससे आप किसी भी शब्द के आगे प्रॉपर तरीके से एन लगा लेंगे और उसके पहले मैंने ए को क्लियर कर ही दिया है। अब आते हैं इसके सबसे आखिरी, यानी कि डिफिनिट articles द की तरफ़। अब हम लोग देखते हैं यूज़ ऑफ़ द. बच्चों, द थोड़ा लंबा लिस्ट होता है, फिर भी मैं प्रयास करूँगा कि आपको शॉर्टकट तरीके से इजीली, एकदम इजीली आपको मैं समझा सकूँ कि द का यूज़ हम लोग कहाँ कहाँ और कैसे करते हैं।
देखते हैं, एक नंबर। बच्चों, किसी धार्मिक ग्रंथ, नदी, समुद्र, कोई भी राजनीतिक दल हो या धार्मिक दल हो, पर्वतमाला, जहाज़, रेलगाड़ी, होटल, दुकान, इमारत, वाद्य यंत्र। वाद्य यंत्र समझते हैं? जिससे हम लोग कुछ म्यूज़िक वगैरह बजाते हैं, जैसे तबला हुआ, हारमोनियम हुआ, गिटार हुआ, इन सबको वाद्य यंत्र यानी कि म्यूजिकल इंस्ट्रूमेंट कहते हैं। या समाचार पत्र, इन सब के नाम के पहले हम लोग द लगाते हैं। जैसे उदाहरण के तौर पर धार्मिक ग्रंथ ले लीजिए, आई रीड द रामायण, मैं रामायण पढ़ता हूँ, तो रामायण धार्मिक ग्रंथ का नाम हुआ तो उसके पहले द लगा दूँगा। फिर जैसे नदी देख लेते उदाहरण के तौर पर, द गंगा इज़ प्योर, गंगा नदी पवित्र है, गंगा नदी का नाम है तो उसके पहले द लग गया। रेलगाड़ी के उदाहरण से देख लेते हैं, the Gitanjali Express is arriving. Gitanjali Express train का नाम है, पता है, जैसे आपको और भी पता होगा राजधानी एक्सप्रेस, आपका जैसे कन्हैया बाबू टाटा छपरा एक्सप्रेस, बहुत सारी ट्रेनें हैं, तो उसके पहले हम लोग द लगाएँगे। दुकान आ जाते हैं, जैसे कि कोई भी दुकान का नाम होता है ना, आप देखते हैं जैसे गर्रई भाषा में गुलाटी स्टोर, तो क्या कहेंगे हम लोग इंग्लिश में, जैसे the Gulati store is closed, तो गुलाटी स्टोर के पहले द लग जाएगा। और कुछ फेमस फेमस इमारतें, आपके घर का नाम जो फेमस इमारतें हो, जैसे कि the Taj Mahal is so beautiful, उसके पहले द लग जाएगा। बच्चों ये जो भी है ये सब प्रॉपर नाउन है, यानी नाम वाला। लेकिन एक चीज मैं आपको यहाँ क्लियर कर दूं कि बच्चों आप अगर अपना कहीं नाम लिखेंगे, जैसे कि रमेश कुमार, आशा कुमारी, आ, सानिया कुमारी, तो अपने नाम के पहले आप द नहीं लगा सकते, क्योंकि आपका नाम, चाहे मेरा ही नाम, कोई खास नहीं है, ठीक है। दुनिया में आपके नाम के बहुत सारे लोग होंगे, तो प्रॉपर नाउन अगर आपका किसी व्यक्ति विशेष का नाम होता है, उसके पहले द का इस्तेमाल बिल्कुल भूल से भी नहीं करना है, ठीक है। आगे देखते हैं और द हम लोग कहाँ यूज करते हैं। नंबर दो, बच्चों जिस शब्द से पूरी जाति का बोध हो, यानी अगर मैं एक जन को कहूं तो उससे समस्त जाति आ जाए उसकी पूरी, उस जाति अगर बोध कहीं हो रहा हो तो उस शब्द के पहले भी हम लोग द लगा लेते हैं। उदाहरण से समझते हैं बच्चों, जैसे कि the dog is a useful animal, कुत्ता एक उपयोगी जानवर है। तो क्या मैं सिर्फ किसी एक कुत्ते की बात कर रहा हूं जो मेरे गली के पीछे रहता है? नहीं, मैं दुनिया के तमाम जो भी डॉग्स हैं, जो भी कुत्ते हैं, सबकी बातें कर रहा हूं कि कुत्ते यहाँ पूरी उसकी जाति की मैं बात कर रहा हूँ, कुत्ते उपयोगी जानवर हैं। तो वैसे स्थिति में डॉग शब्द से पहले हम लोग द लगाएंगे। जैसे एक और उदाहरण समझिए, the cow has four legs, गाय के चार पैर होते हैं। तो क्या मैं आपके खाली जो बगल में खटा लेके उसी गाय की बात कर रहा हूं क्या? नहीं, बिल्कुल नहीं। दुनिया में तमाम जितनी गाय हैं, समस्त गायों का चार ही पैर होता है, यानी पूरी जाति का यहाँ बोध हो रहा है। तो उसके पहले भी हम लोग क्या लगाएंगे बच्चों? द.
आगे आते हैं, नंबर तीन, वही एक तरह या बिल्कुल वैसा जैसे सामानों या व्यक्तियों के पहले भी द लगाया जाता है। क्यों नहीं समझ पाए? चलिए उदाहरण समझाता हूँ। जैसे मान लीजिए this is the pot she wanted अब इसका मतलब क्या हुआ? यह वही बर्तन है, वही ही बर्तन है जिसे वह चाहती थी खरीदने के लिए, ठीक है? तो ये जो बर्तन है, पॉट है, ये बिल्कुल वही बर्तन है, वो पहले उससे देख चुकी थी, ये बर्तन उसके लिए खास है। ये बर्तन कोई नया नहीं है, ये बर्तन से वो परिचित है। तो ये बर्तन वही बिल्कुल बर्तन है जिसे वह खरीदना चाहती थी। तो इस तरह के जब हम लोग शब्द लगाएँगे जिसका मतलब निकलेगा वही एक तरह या बिल्कुल वैसा, तो वैसे संज्ञा के पहले भी हम लोग दा लगा देते हैं। एक और उदाहरण से समझिए, जैसे कि Asha Asha is the girl who fit for this job, यानी कि आशा बिल्कुल वैसी ही लड़की है जो इस जॉब के लिए बिल्कुल फिट है। बात समझ रहे हैं? यानी कि मैंने बहुत लोगों का इंटरव्यू लिया, लेकिन आशा ही बिल्कुल वैसी लड़की निकली जो इस जॉब के लिए फिट है। तब जब यहाँ हम लोग उस लड़की की खासियत बता रहा हूँ, बाकी सब लड़की खासियत के नहीं बता रहा हूँ, खास यहाँ सिर्फ़ आशा हो गई, उस लड़की की हो गई, तो वो गर्ल के पहले जो शब्द आएगा वह द हो जाएगा। उम्मीद है आपको ये क्लियर हो रहा है। यानी Asha is the girl who fit for this job, Asha ही बिल्कुल वैसी लड़की है। देखिए यहाँ मैंने आपको ब्रैकेट में बता दिया कि द यानी यहाँ तात्पर्य हो रहा बिल्कुल वैसी, ठीक है, जहाँ ऐसा तात्पर्य आ जाए वहाँ आपको द लगाना पड़ेगा। आशा ही बिल्कुल वैसी लड़की है जो इस जॉब के लिए क्या है, फिट है। तो ऐसे वाक्यों में हम लोग जो संज्ञा रहेगा उसके पहले द लगा देंगे। आगे देखते हैं, अभी बच्चों इसकी लिस्ट एक दो और है, मैं इसको और अच्छे से क्लियर कर दूं। नंबर चार देखते हैं, अगर वाक्य में कहीं सुपरलेटिव डिग्री है, सुपरलेटिव डिग्री समझते क्या होता है? नहीं तो बताता हूं। देखिए कोई भी जो एडजेक्टिव होती है ना विशेषता, उसको हम लोग डिग्री में डिवाइड करते हैं। आप लोग पढ़े होंगे सुपरलेटिव डिग्री, कंपैरेटिव डिग्री और एक नॉर्मल जो डिग्री होती है। आ, ये डिग्री क्या होती है, जैसे कि जब दो व्यक्तियों के बीच में हम लोग तुलना करते हैं तो उसको कंपैरेटिव डिग्री कहते हैं, और जब पूरे दुनिया में बेस्ट बताते हैं तो उसको सुपरलेटिव। जैसे कि आप पढ़े होंगे कि big, bigger, biggest, good, better, best, ये सब डिग्री में डिवाइड किया जा रहा है। तो वैसे ही हम लोग जब सुपरलेटिव डिग्री अगर कहीं वाक्य में आ जाएगी तो उसके पहले द लगाएंगे। उदाहरण समझते हैं, Alok is the best boy in the class. अब देखिए जो बेस्ट शब्द आया है ये सुपरलेटिव डिग्री है, यानी कि आलोक कक्षा में सबसे अच्छा छात्र है। तो जहां सबसे अच्छा यानी बेस्ट आएगा, सुपरलेटिव डिग्री कोई शब्द आएगा तो उसके पहले देखिए हम लोग क्या लगा देंगे, द.
आगे देखते हैं नंबर पांच, कोई खास या विशेष पद, पद समझते हैं, कोई पोस्ट, कोई खास पोस्ट की अगर हम लोग बात करें तो उसके पहले भी हम लोग द लगाते हैं। जैसे the principal, the commissioner, the prime minister. तो प्रिंसिपल क्या है? एक पोस्ट है, एक ओहदा है। कमिश्नर एक पोस्ट है। तो ऐसे शब्दों के भी पहले हम लोग द लगाते हैं। बच्चों, इतना आप द को जो मैंने समझाया, इतना आपके लिए बहुत है, काफी है। इतने समझने के बाद इन तीनों को, ए एंड द को, आपका मुझे उम्मीद है article बिल्कुल आसानी से, बिल्कुल सरल भाषा में समझ में आ गया होगा। धन्यवाद।